तो आप सभी को नए साल की शुबकामना है क्योंकि नए साल का अगाज हो चुका है आज पहला दिन हैं। और नए साल की पहले दिन देश भर में मंदिरों में भक्तों की भीर देखी जा रही है। सुबह सुबह से श्रधालू पहुच रहे मंदिर में पूचा अचुना करने के लिए दिली के कालकाजी मंदिर में सुबह से भक्तों की बीर देखी जा रही है तो वहीं बारासी में भी सुबह सुबह गंगा आर्ती की गई दशाश्मी घाट में गंगा आर्ती उतारी गई य पूजान के लिए नया साल का अगाज भक्ती के साथ आज लोगों ने किया है और एक गोवा हाठी के तस्वीर आप देखने का मख्या मंदिर में पूजा अर्चना के लिए श्रधालू पहुची है तो नया साल आज है और आज दूर-दूर से श्रधालू पहुच रहे हैं अज के दिन दर्शन करने के लिए काफी भीड भी रहती है उजयन में जिसको लेकर सुरक्षा विसा की काफी इंतिजाम किये गये हैं गाइड लाइन भी जारी की गई है हरदवार में भी सुबह से श्रधालू पहुचे हैं गंगास्तान करने के लिए आज रहा दिन है और इस मौकी पर शद्धालू दंकासान कर रहे हैं गोवाहटी में माकाबाख्या मंदिर में दर्शन कूजन करने के लिए पहुचे हैं और चलिए अब आपको एक बहुत खुबसूरत तस्वीरे दिखाते हैं दरसल 2023 तो गुज़ा चुका है लेकिन 2024 के नए सुरुदे को लोगों ने कैमरे में रिकॉर्ट किया है मुंबई में इस साल का पहला सूरुदे देखे जरा तस्वीर में जहां कितना खुबसूरत ये सूरुदे नजर आ रहा है दूसरे तस्वीर आप देखे हैं पोड़े की और तीसे तस्वीर है गुज़ात के महसारा की सैक्रो लोगों की संख्या में सूर्य नमस्कार लोगो किया गया है तो लगनों में देख तक तो पाटी होती रही लेकिन सुभा कैसा आगाज हुआ है सिधे रूख करते हैं निती शमासा जोड़ चुके निती शाक्ट पहला दिन सबसे पहले आपको भी बहुत शुब कामना है नवश की आपक्या लजारा देख रहे हैं वहापर नए साल की आपको भी शुब कामना है और जिस वक्त ये पूरा उत्तर प्रदेश रात को नए वर्ष का स्वागत कर रहा था उस वक्त तस्मीरे मस्ती की थी लेकिन अब भक्ती की है आप देखिए अनमान से तो मंदिर है और यहाँ जो भक्त है वो जैश्री राम का यहाँ पर बावा की करपा से महाराज नीम प्रदी महाराज जी की दया से नवर्ष की पूर्ष संद्या पर कल भजन का कारक्रम हुआ था बहुत बग्तों ने भजन गाया आपर ऐसे हम लोग हर साल प्रती वर्ष इसको हम लोग करते हैं और आज इस समय नए वर्ष का आरम स सुन्दर गार्ण का पाड़ नीचे हम लोग प्रोजनाल से आप से जानेंगे उत्सा कितना नववर्ष के स्वागत को लेकर और किस तरह का उत्गोश हम लोग को बड़ी खुशी है और हमाने आले समय वे हमारा देश बहुत आगे चले इसलिए हमें सुपकामना है और पूरे स्वस्त रहें और ऐसी खुशाल रहें देश आपसे जानेंगे आज के दिन को लेकर भक्ति मैं उत्सा करता है बक्ति मैं उत्सा सुंदर कान पाड़ बावा की क्रिपा से हो रहा है और सभी बगतों को उनकी क्रिपा वनी रहे अभेरी तो इलिकामना है कुछ महिलाएं भी ह साथ दर्शन पूजा है हमें बहुत अच्छा लग रहा है कि हमें इस मंदिर में आए और हमें मेरा ये सौभाग्या है कि हमें यहाँ पर पूजा अर्चना करने का मौका मिला यहां की विवस्ता बहुत ही अच्छी है अब देखिए यहां पर भक्तों की भीड को देखते हुई है और भक्त कातारबद होकर इस मंदिर में दर्शन कर रहे हैं भगवान हनुमान से आशिरवात प्राप्त कर रहे हैं काफी प्रसिद्ध मंदिर हैं यहां का लखनव का और भक्त यहां आते हैं सुंदरकांड का पाट करते हैं इसके साथ ही भगवान हनुमान के शरण सभी भक्त इसी कामना से इस मंदिर में हाजिर रहा है अच्छा को पहले दिन को नाने के लिए यहाँ पर जूख रहे हैं और आप देखें किस तरह के से लोगों के आपकी उस्टा है और कोई चाहता है कि पहले बर्स का जो आगाज है वो आज यहाँ पर होना चाहिए कुछ लोग भी हैं उनसे भी बात करने की कोसित करते हैं कहां से आएं आप लोग? एक हैं समस्ते आएं भान कई नावर्ज स्का क Dublin rests नवर्फट आ और एंस्पर सक दिने को ऐखा रोगान एक प्लिश को जो लिश्ति सीए नावर्ज लींस देपा है? और ये जो उस्ता है जो ब्रेज में आने वाले जो भक्तों का है जो आप देखेंगे लोग ललाए थे कि भगवान की एक जलक मिल जाए क्योंकि नववर्स का पहला दिन है और पहले दिन की शुरुआ ठागुजी के चरड़ों में हाजिर लगा कर यहां पर जो भक्त हैं वो क चलक पाने के लिए सबी लोग यहां पर एकत्रित है और जहां तक आपकी रहज़त जाएगी क्योंकि गोवर्सन है दूच चड़ाने का विसे इसमेह तो है ठाग बाके बिहारी के दर्सनों के लिए भी लोग पहुंच रहे हैं क्योंकि गिरुआज जी गोवर्सन पर सारा जहां भी आप देखेंगे नव वर्स के पहले दिन सर्दालियों की भी हर जगें दिखाई दे रही है और सभी लोग चाहते हैं कि जो दिन की शुरुआत इस वर्स की शुरुआत है वो भगवार्स के चैड़ों में दर्शन करने के साथ हो बाके बिहारी के और बत्रा दावन के बहुत शुक्रिया करें यार नितीश हमारे साथ जुड़ने के लिए वहां कर नजारा दिखाने के लिए तो दो